नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel iTi 360 degrees में। बहुत सारे बच्चे कमेंट्स करते हैं आईटीआई के छात्र की, सर मुझे tablet मिलेगा क्या? और अपना बैच लिखते हैं कि सर मैं अभी 2024-23 में एडमिशन लिया हूँ, क्या मुझे tablet मिलेगा? या फिर मैं अभी फर्स्ट ईयर में हूँ, मुझे tablet मिलेगा, सेकंड ईयर में हूँ, मुझे tablet मिलेगा, या 2021 में मैं एडमिशन लिया हूँ, क्या मुझे tablet मिलेगा? तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊँगा कि पहले किन छात्रों को tablet मिलेगा, उसके बाद किन छात्रों को मिलेगा, उसके बाद किन छात्रों को मिलेगा। तो सीरियल वाइज मैं सारी चीज़ें बताऊंगा और एक ही वीडियो में आपके सारे कमेंट्स के रिप्लाई हो जाएंगे। उसके बाद कोई कन्फ्यूजन बचता है तो आप लोग कमेंट करिएगा, मगर पहले पूरा वीडियो आप लोग देख लीजिएगा। हो सकता है कि आपके कमेंट का रिप्लाई जो आंसर है वो इस वीडियो में ही हो, तो आप लोग पूरा वीडियो पहले ज़रूर देख लीजिएगा, तब आपको कमेंट करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लें, क्योंकि ऐसी जानकारी मैं आप सभी को देता रहता हूं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि किन छात्रों को मिल रहा है अभी और सबसे पहले किन छात्रों को मिलेगा। तो सबसे पहले अभी जो बैच हमारा बचा हुआ है आईटीआई में वो 2021 से 23 बैच बचा हुआ है, या फिर 2022 से 23 बैच बचा है, एक साल वाले बच्चे बचे हुए हैं, तो इन बैच को सबसे पहले मिलेगा। उसके बाद बात करें तो 2000 जो है 22 से 24 वाले बच्चे अभी बचे हुए हैं, और साथ में 2023 में जो एक साल ने एडमिशन लिया है उनके 2023 से 24 वाले बच्चे बचे हैं। तो इन बैच को जो है वो पहले मिलेगा। उसके बाद सीरियल वाइज जैसे ये बैच ख़त्म हो जाएंगे, ये बैच ख़त्म हो जाएंगे, तब आगे उन लोगों को मिलेगा। हमेशा जो फाइनल ईयर वाले बच्चे होते हैं उन्हें पहले मिलता है, या फिर जो एक साल की ट्रेड है उन्हें पहले मिलता है, उसके बाद जो है वो दो साल के जो है बच्चों को मिलता है। तो सबसे पहले जो है अभी करंट में चल रहा है वो 2021 से 23 वाले बच्चे चल रहे हैं और 22 से 23 वाले बच्चे चल रहे हैं। ये बच्चे अभी करंट सिनेरियो में चल रहे हैं। इनको अगर इनमें भी अभी सिर्फ पाँच परसेंट को ही जो है वो tablet मिला हुआ है, अभी 95 परसेंट इस बैच के बच्चे बचे हुए हैं। तो इन वाले बच्चे जो 2021-23 के हैं, सेकेंड ईयर पास आउट कर चुके हैं, या 2022-23 के हैं और एक साल की ट्रेड है इनकी, ये पास आउट हो चुके हैं। कुल मिला के 2023 में जो बच्चे पास आउट हो चुके हैं अभी उनमें से सिर्फ पाँच परसेंट को भी जो है वो tablet नहीं मिला है। तो सबसे पहले इन छात्रों को tablet मिलने वाला है। तो कुल मिला के याद रखिए कि 2023 में जो पास आउट हो गए हैं, पास आउट हो गए हैं उनको पहले मिलेगा, उसके बाद 2024 में जो पास आउट होंगे उन बच्चों को बाद में मिलेगा। या फिर 2024 में जो पास आउट हो चुके हैं 2022-24 वाले या 23-24 वाले, उनको बाद में मिलेगा। आशा करते हैं कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा आप लोगों को। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।